जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोग का। तो एक गुड न्यूज़ है आसाम राइफल की ओपन भर्ती को लेके, जो क्लास 10th पास 12th पास सभी लड़कों के लिए आ चुकी है, ठीक है। जिसमें एज क्या रहने वाली है, हाइट क्या रहने वाली है, कितनी पोस्ट हैं, क्या पे स्केल है, सब कुछ आपको बताया जाएगा। क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है, लास्ट डेट कब तक है, वो भी हम आपको बताने जा रहे हैं। तो आप भी अगर ओपन रैली भर्ती का वेट कर रहे हैं, class 10th pass, GD, clerk, tradesman, MTS वगैरह कोई भी पोस्ट के लिए, तो इसमें बहुत सारी पोस्ट आई हैं। तो स्टेप बाय स्टेप सभी लोगों के लिए बताना स्टार्ट करेंगे, तो वीडियो के साथ एंड तक बने रहिएगा। ये जो आसाम राइफल में वैकेंसी है, कितनी पोस्ट है, वो भी आपको बता देते हैं। सबसे पहले बता दें कि यहाँ पे आसाम राइफल का डेट नोटिफिकेशन लग गया है, आप जाके इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं। 20 जनवरी के बाद ही लग गया था, ठीक है। लेकिन जो इसका अप्लाई ऑनलाइन डेट है वो 17 फरवरी से स्टार्ट हुआ है, यानी इसी महीने में स्टार्ट हुआ है, ठीक है। और आपका ये 19 मार्च तक ऑनलाइन स्टार्ट रहेगा, चलेगा, फॉर्म भर सकते हैं आप लोग, ठीक है। और पेमेंट जो है इसका ऑनलाइन मोड है, जो 100 रुपये चार्ज पे करेंगे आप लोग, ठीक है। और आपको बता दें कि इसमें 1600, यहाँ पे 616 पोस्ट हैं, टोटल 616 पोस्ट हैं जो अलग अलग पोस्ट पे हैं, ठीक है, जो अलग अलग पोस्ट पे हैं। और ये ऑल इंडिया सभी लड़कों के लिए, हर एक स्टेट के लिए हैं, ठीक है। ऑल इंडिया 2800 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश सभी लोगों के लिए। एज में आपका 18 से यहाँ पे 23 साल निर्धारित किया गया है, मतलब फिक्स है। लेकिन SC ST को 5 साल की छूट, OBC को 3 साल की छूट दिया गया है, ठीक है। और जो एक्स सर्विसमैन है उनको 40 साल तक, ठीक है। और जो असम राइफल के एक्स सर्विसमैन है 45 साल तक, ठीक है। ये अलग से छूट मिलती है उनके लिए, ठीक है। ये जनरल वालों के लिए, यानी सभी लोगों के लिए। अप्लाई कैसे करना है, आसाम राइफल की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि अभी आपने हाल ही में अप्लाई किया होगा AOC का फॉर्म, ठीक है। और AOC की तैयारी भी कर रहे होंगे, तो मार्केट में AOC publication की बुक भी चल रही है बहुत सारी, जिसमें से मैंने हाल ही में एक बुक देखा है आसाम राइफल के बाद AOC का, जो चुकसू प्रकाशन की थी, ट्रेडमैन और फायरमैन पे प्रैक्टिस सेट। इसमें मैंने देखा अच्छे अच्छे प्रैक्टिस सेट थे जो आप नॉर्मली लगाते हो, ठीक है। भर्ती परीक्षा 2023 पे आधारित है। इसमें आपको सिलेबस भी मेंशन है, ठीक है। यहाँ पे क्या क्या किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आएंगे, टोटल 150 क्वेश्चन है, 150 मार्क है, 2 घंटे का समय है, रीजनिंग, मैथ, इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस, ठीक है। और 1/4 माइनस मार्किंग है, ठीक है। उसके बाद नीचे देखेंगे रीजनिंग से कौन कौन से टॉपिक हैं। उसके बाद टोटल यहाँ पे 20 प्रैक्टिस सेट हैं और ये एक प्रैक्टिस पेपर आपको पहला वाला जो है वो पूरा फ्री है, जो मैंने अपने Telegram ग्रुप में, वीडियो के DESCRIPTION बॉक्स में Telegram ग्रुप है, वहाँ पे मैंने डाल दिया है। आप वहाँ से जाके इस फ्री PDF को ले लो और लगाओ, देखो कैसा पेपर आया था और आएगा, ठीक है। और इसका बुक का Link मैंने DESCRIPTION बॉक्स में मेंशन किया है, आप वहां से जाके इसे देख के ले भी सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बता दूं यहाँ पे मेल फीमेल दोनों के लिए है, ठीक है। एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि 200 है और 100 रुपये है, ठीक है। उसके बाद कैटेगरी वाइज है। उसके बाद आसाम राइफल की वेबसाइट पे जाके आप अप्लाई करेंगे और पहले आपका फिजिकल टेस्ट होगा, उसके बाद रिटन टेस्ट होगा और ट्रेड टेस्ट वाला होगा तो ट्रेड टेस्ट भी देंगे अगर कोई अदर पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो, ठीक है। और कैंडिडेट के लिए यहाँ पे नीचे आ जाते हैं, एडमिट कार्ड वगैरह डिटेल वगैरह लेके जाएंगे, जो डॉक्यूमेंट है आपके। फिजिकल टेस्ट आपका 1600 मीटर का होगा लड़कों का, 800 मीटर का होगा लड़कियों का, जिसमें आपको टाइम दिया जाता है वही 5-6 मिनट का समय, ठीक है। जो भी मतलब जल्दी आ जाता है, टाइम के अंदर आ जाता है, ठीक है। उसके बाद <clears throat> trade test यहाँ पे देख सकते हैं, और उसके बाद स्किल टेस्ट अगर अदर के लिए अप्लाई करते हैं, जैसे ट्रेडमैन के भी वैकेंसी है इसमें। उसके बाद रिटन टेस्ट होता है, रिटन टेस्ट के बाद आप नीचे आ जाइए, मेरिट लिस्ट जारी होती है। <clears throat> Merit list एक हफ्ते के अंदर ही आपको पता चल जाता है। पे स्केल बढ़िया है, सैलरी की तो बात ही मत पूछिए आसाम राइफल में। उसके बाद नीचे आ जाइए, कौन कौन सी पोस्ट है, ठीक है। यहाँ पे ट्रेड में बार बार है, ठीक है। ट्रेड में रिलीजन टीचर की भी आई है, क्लर्क की आई है, ऑपरेटर एंड लाइन की आई है, रेडियो मैकेनिक की आई है, ठीक है, लाइब्रेरी असिस्टेंट की आई है, नर्सिंग की आई है। ये सब 10th पास है, सब 10th पास है और 12th पास भी है, ठीक है। और उसके बाद ट्रेड में वेटनरी की आई है, 12th पास, ये भी है, ठीक है। आसाम में कितनी पोस्ट हैं, किन किन पोस्ट के लिए, बिहार में, छत्तीसगढ़ में, दिल्ली में, गोवा में, गुजरात में, हरियाणा में, हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, उड़ीसा, सभी जगह के लिए, उत्तराखंड, वेस्ट बंगाल, सभी पोस्ट के लिए आई हैं, ठीक है, हर जगह के लिए आई हैं। और ऊपर देख लेते हैं, यहाँ पे तेलंगाना, सिक्किम, राजस्थान, पंजाब, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, केरला, कर्नाटक, झारखंड, जम्मू कश्मीर, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, सभी लोगों के लिए आई है। यहाँ पे और भी यहाँ पे ट्रेड है, कुक का है, बार्बर का है, फायरमैन का है, फीमेल का है, सफाई का है, वाशरमैन का है। यहाँ पे इतनी सारी वैकेंसी है। अब बात कर लेते हैं कुछ हाइट मेजरमेंट की। यहाँ पे देख लेंगे, जैसे हाइट यहाँ पे आप फॉर ऑल कैंडिडेट 170 सेंटीमीटर और 80 सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए और 5 सेंटीमीटर आपको फुलाना है। महिलाओं के लिए 165 सेंटीमीटर कम से कम हाइट रहनी चाहिए और यहाँ पे फुलाना उनको नहीं है, 78 चेस्ट होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद फिजिकल टेस्ट की बात कर लेते हैं, तो यहाँ पे वो भी सेम है, हाइट के रिलीजन वाइज हाइट सब सेम है, हाइट किसी में भी चेंज नहीं है, हाइट इतना ही है, ठीक है। हाइट में 170 फिक्स है लड़कों का, लड़कियों का 165 ठीक है। और कैटेगरी वाइज अगर हवलदार वगैरह के लिए इसमें थोड़ी सी कम है, अगर हवलदार के पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं क्लर्क में तो यहाँ पे 165 है सभी लड़कों की, और लड़कियों के 162 है, ठीक है। उसके बाद नीचे आ जाते हैं ट्रेड टेस्ट के बाद इतनी सारी वैकेंसी इस समय आई है इसमें। तो आप लोग को फटाक से गूगल पे जाना है, गूगल बाबा पे, ठीक है। और गूगल बाबा पे जाने के बाद आपको सीधा क्या करना है, आसाम राइफल सर्च कर देना है, आसाम राइफल सर्च कर देना है। वहाँ से इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी और ऑफिशियल वेबसाइट आने के बाद आप नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद नीचे अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन दिया रहता है, ठीक है। यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन, ऑनलाइन फॉर्म पे क्लिक करेंगे। ऑनलाइन फॉर्म पे क्लिक करते ही आपकी बेसिक डिटेल मांगेगा, वहाँ से आप इस फॉर्म को फिल करेंगे। यहाँ से सारी पोस्ट सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मैंने यहाँ से उत्तर प्रदेश सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद मैंने यहाँ पे trade Assam rifle requirement tradesman requirement rally पे सेलेक्ट कर दिया। किस पोस्ट के लिए मैं अप्लाई कर रहा हूँ, हवलदार, क्लर्क, ऑपरेटर, राइफलमैन, जो भी सेलेक्ट करना है, वेटनरी, मैंने इस पर सेलेक्ट कर दिया। उसके बाद मैं नीचे आ जाता हूँ। उसके बाद अपना सारी बेसिक डिटेल डालने के बाद I agree कर दूँगा। उसके बाद आगे जाऊँगा और आगे जाके इस फॉर्म को सिंपली अप्लाई कर लूँगा। अगर अप्लाई करने वाली वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो कि हाँ फॉर्म कैसे अप्लाई होगा, एक वीडियो बना के डाल दीजिए, उस पर भी मैं वीडियो डाल दूँगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि Assam rifle, Indian army, air force, navy, BSF, CRPF, state police, PCS सबकी अपडेट दी जाती है। साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पे दबा देना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।